अयोध्या में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर तैयारियां जोरों पर हैं। 22 जनवरी को ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा होगी। 500 साल के इंतजार के बाद रामलला अपने महल में विराजित होंगे, जिसे लेकर हर तरफ खुशी का माहौल है। वहीं 22 जनवरी को होने वाले कार्यक्रम को लेकर आज से ही अयोध्या में अनुष्ठान शुरू हो चुके हैं। बता दें कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के ऐतिहासिक अवसर व पद्म विभूषण तुलसी पीठाधीश्वर जगत गुरु रामभद्राचार्य के 75वें जन्मोत्सव पर अयोध्या में 1008 कुंडी श्री हनुमान महायज्ञ का शुभारंभ आज से हो रहा है। बड़ा भक्तमाल की बगिया के 100 एकड़ के परिसर में राजमहल जैसे पंडाल में आयोजन की तैयारी पूरी है। यहाँ राम कथा के साथ अविराम राम मंत्र व हनुमान मंत्र गूंजेगा। इस आयोजन का साक्षी बनने के लिए एक लाख भक्तों के पहुंचने की संभावना है। समारोह के लिए पीएम नरेंद्र मोदी को भी आमंत्रित किया गया है। बड़ा भक्तमाल की बगिया में बने पंडाल में प्रवेश करते ही रामायण युग की अनुभूति होने लगती है। राजमहल की थीम पर बना प्रवेश द्वार हर किसी का मन मोह रहा है। प्रवेश द्वार के अंदर पहुंचने पर दोनों तरफ रामलला, धनुर्धारी राम, राजा राम की छवि भक्तों को आनंदित करती है। करीब 200 कदम चलने के बाद ठीक सामने श्री राम की मूर्ति शोभा बढ़ाती है। यहाँ मंदिर मॉडल की आकृति भक्तों को उत्साहित करती है। थोड़ा और आगे बढ़ने पर पूरी राम कथा के दर्शन होते हैं। राम जन्म से लेकर लंका विजय तक के प्रसंगों को बड़े ही कलात्मक ढंग से फाइबर की मूर्तियों के जरिए प्रस्तुत किया गया है। यहाँ पहुँचते ही श्रद्धालु रामायण युग में लीन हो जाता है। इसी के दाहिने और 1000 कुंडीय विशाल यज्ञ मंडप का निर्माण कराया गया है। 14 से 22 जनवरी तक रोजाना हवन पूजन किया जाएगा। बाईं ओर विशाल कथा पंडाल बनाया गया है। एक साथ चालीस हजार भक्तों के बैठने की व्यवस्था की गई है। पंडाल में पच्चीस हजार कुर्सियां लगाई गई हैं, जबकि पंद्रह हजार भक्तों के जमीन पर बैठने की व्यवस्था की गई है। इसी कथा पंडाल से जगत गुरु रामभद्राचार्य हजारों भक्तों को रामकथा का संदेश देते नजर आएंगे। परिसर में ही दस हजार लोगों के लिए आवासीय व्यवस्था की गई है। जगत गुरु रामभद्राचार्य के उत्तराधिकारी आचार्य रामचंद्र दास ने बताया कि 500 वर्षों के संघर्ष के बाद भव्य ram mandir का उद्घाटन होने जा रहा है। सभी सनातन धर्मी उत्साहित हैं। वहीं 14 जनवरी को सदगुरुदेव रामभद्राचार्य का पचहत्तरवां जन्मोत्सव है। गुरु और गोविंद दोनों का उत्सव है, इसलिए उल्लास भी दोगुना है। अनुष्ठानों का शुभारंभ रविवार को होगा। समापन 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन होगा। इस श्री हनुमान महायज्ञ का आयोजन पाक अधिकृत कश्मीर की प्राप्ति की कामना से किया जा रहा है। रोजाना एक लाख भक्तों के भोजन की व्यवस्था रहेगी। जगत गुरु रामभद्राचार्य 75 विशिष्ट व्यक्तियों के साथ संवाद करेंगे। आयोजन परिसर में सजावट के लिए थाईलैंड, कोलकाता, बेंगलुरु, पुणे, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली से फूलों के एक लाख बंडल यानी करीब 20 लाख फूल मंगाए गए हैं।
समारोह में अमृत संध्या का भी आयोजन होगा, जिसमें नामचीन कलाकारों की प्रस्तुतियां होंगी। आचार्य रामचंद्र ने बताया कि 14 जनवरी को लोक गायिका मालिनी अवस्थी, 15 को कवि सुनील जोगी, 17 को हेमा मालिनी, 18 को कन्हैया मित्तल, 19 को मनोज मुंतशिर, 20 को अनूप जलोटा, 21 को कवि कुमार विश्वास और 22 को सांसद मनोज तिवारी, रवि किशन और दिनेश लाल का कार्यक्रम होगा। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन शहर के सभी पेट्रोल पंपों पर प्रसाद वितरित किया जाएगा। शनिवार को पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन की बैठक में ये निर्णय लिया गया है। एसोसिएशन के अध्यक्ष राजेश सिंह ने बताया कि प्राण प्रतिष्ठा के दिन पेट्रोल पंपों पर पीने का शुद्ध पानी, प्राथमिक चिकित्सा, साफ सुथरा शौचालय, गाड़ियों में हवा भरने जैसी सुविधाएं उपलब्ध रहेंगी। अयोध्या आने वाले राम भक्तों का विशेष ध्यान रखा जाएगा।
अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।